Hello friends, आज हम देखेंगे How to use Google Cloud हम लोग Google Cloud कैसे यूज कर सकते है मुपाइल में या लापटॉप में आपका अगर email ID है Gmail ID तो आपको minimum 15GB का storage आप यूज कर सकते हो आपके email ID के साथ 15GB storage आपके लिए free है वो आप यूज कर सकते हो जिसमें आप आपका files रख सकते हो photos रख सकते हो, videos रख सकते हो इसे आप mobile में भी use कर सकते हो Google Drive करके आपको app store में या iPhone है तो iPhone का Apple store में आपको download करना है और उसको login आपका email ID जो आपने create किया होगा Google का तो देना है और password देना है तो यह है मेरा Google Drive यह page कैसे आता है यह आपका Gmail ID login करने के बाद यह logo पे आपको यह सारा products दिखता है Google का तो इसमें drive है तो यह drive पे आप click करोगे तो यह Google Drive का page आएगा अभी यह blank है पूरा इसमें यहाँ दिया है 0 to 15 GB used अभी मेरा 0 use है इसके लिए 15 GB total free है तो इसे use कैसे करना है तो यह my drive में आप जाओगे तो यहाँ से आप new folder create कर सकते हो यहाँ से आप आपका कोई file है तो file upload कर सकते हो यह पूरा folder भी आप लोड कर सकते हो जैसे let's try I am trying to upload one folder into drive from my laptop so यहाँ से आपको यह आपका location दिखेगा और एक मैंने d drive में एक मैंने file रखा है trace करके folder है यह मेरा तो मैं इसे upload करता हूँ it will take some time अभी आगया upload complete करके let's see अभी यहाँ मेरा folder दीख रहा है जो मैंने मेरा laptop से यहाँ पे upload किया है आप इसे open करोगे यह मेरा एक log file है अंदर एक मैंने file रखा था इसमें मैं photo भी रख सकता हूँ जो भी रख videos रख सकता हूँ यह actually है सबसे secure और best है जैसे आपके documents है resume है काफी सारे educational documents है आप इस पे रख सकते हो google drive पे आप कहीं भी है all over the world आप इसे आपका cloud है तो access कर सकते हो आपका gmail id और password से आप इसे log in कर सकते हो print out भी निकल सकते हो समझे कोई document भूल गए हो या print out चाहिए तो यह best way है आप कहां से भी इसे print out निकल सकते हो मैंने तो मेरा whole documents यह cloud पे store करके रखा है तो मुझे जब भी जरूरत पढ़ता है तो मैं यहां से print out ले ले लेता हूँ सबसे main है कि आपको 15 GB का storage free of cost मिल रहा है इसके लिए आपको कोई charges नहीं देना है और आप कोई भी document इसमें upload कर सकते हो let's see अब यह एक मैं file upload करके दिखाता हो आपको एक location पे मैंने रख एक video यहां से मैं upload करता हूँ cloud पे yes upload see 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 मेरा यह upload चालू है और यह speed depends on your internet speed okay जितना internet speed आपका fast रहेगा उतना जल्दी आपका video upload होगा आपका file folder जो भी है upload होगा तो यह speed है based on your internet access and internet speed यह मेरा video भी upload हो गया basically एक cloud access करने के लिए आपको क्या ज़रूरी है सबसे पहले तो आपको एक Gmail आइडी जीमेल open करना है Gmail open जैसे करते हो उसके साथ आपको यह cloud storage free मिलता है और उसके बाद आपको जैसे चाहिए आप यूज कर सकते हो mobile में भी आपके desktop पे भी जहां से भी file आप upload करते हो और कहां से भी आप उसे download watch भी कर सकते हो तो यह था Google cloud related video और thanks for watching this video अगर यह मेरा video पसंद आया तो please मेरा channel subscribe करो I will try to upload video on how to use cloud on mobile I will try my best as earliest thanks for watching झाल कर दो ये झाल के दो कर दने